नेपाल is one of the earliest countries to be introduced with hip-hop. 1992 मा गिरिस खती ओडाले आफनों वेरी फर्स्ट अल्बम, Meaningless Rap, रिलीज गरे संगई, नेपाल मा प्रपर रैप म्यूजिक को स्तुरुआद भएको हो. 1992 बाट 2023 सम्मा आएपुगदा, नेपाली रैप सिन्मा थुप्रेच चेंजेज आई सक्ये कोछ, तर अजे पनी अरु जन्रोक म्यूजिक अरु जस्तो, मेंस्टिम बई सक्ये कोछ इना नेपाल मा रैप म्यूजिक, मास अजे पनी रैप म्यूजिक सुन्देनान, रैप बिजमा पनी रैप म्यूजिक ले इन्क्लूड गरना थालिये कोछ, विच इस अ वेरी गूड तिंग, लास्ट टू-3 येर्च मा नेपाल मा रैप म्यूजिक को ग्रोथ ले रफ्तार पकरे कोछ, अन ये रफ्तार को बिजमा, वे विटनेस्ट सम अप अर्लियस्ट रैप र जहां नेपाली ही पापले, वन बाई वन गर्दे सीटी चोडी रहे को हमले देखना पाया का छोंग, अनि अरको एग्जाम्पल को लागी, एक बर्च अगारी मात्र, इमेज मुजिक अब वर्च मा रैप को लागी छुट्टी क्याटोगरी बनाए ये कोछ, विच इस अल् नेपाप को श्रिपेज बन्दा जस्ट के टाम पईला मात्र, ब्रेक स्टेशन को तर्फ बाट ब्रेक बाच बैटल आयो जना भाये को थियो, विच वज वज अ काइंड अफ ब्रिच बिज बिज बिवेन रैप बैटल अन रियालिटी सो, एसको थीम एकदमे यूनिक थियो तर जेऊस रैप रियालिटी सो जस्त कुरारू मापनी अडियन्स को इंट्रेस्ट सो बनेर पुरूप गरना लाए, ब्रेक बाच बैटल अपनी ठुलो हेल्प गरे को थियो, तर नेपाप को श्रिपेज वज टेलिकास्टेट अन नेशनल टेलिविजन, सो हमरो लागी, इस इस दो फर्स्ट रैप रियालिटी सो, सो को जोजेज को रूट माँ आमले बालेंसा, गिरिश खती ओडा अन मानाच गलेला देखे का थियो, सो ले एक दमे सफलता पाया को थियो, ट्रेस को विनर बने का थियो, वाइवे सायमन, नेपाप को श्रिपेज ले, सफलता को साथ इस दो फर्सा को रूट सो, सो जो पालेंसा यहाण देखे का थियो, सो इस बाले माँ आवाज उठायी माँ यह ले बहने का थियो तर आर्टिस ले बने पे गरी राखे को छाई ना उनले इवन योपनी बने का थिये कि उनले इसरे आवाज उटोना थाली छाके पची बल्ला वुइनर ले पने आपनो फूल पेमेंट पाये का हुन बाबु बिलीबर ले ते थिबला नेफपको स्रीपेस ले डिस पनी गरे का थिये बाबु बिलीबर लाई सपोट गरने और को संखहा एकदमे कम थियो बने उन्ने धेरे मात्रामा बैक्लाश्ट पाये राखे का थिये अंनि ये कुरा कुकि वसेष बाभु बिलीबर को डिस गेम को ब्यूपनी बनन पुगयो जुन डिस गेम को बारेमा नेपाली इपाव फ्यान्स लाए था नहीं होला बालेनस आले विनर लाए लगायी दियेको मुकुट को बारेमा नेफब को स्रिपेज को टीम ले अफिशेल ले आपनो गल्ती एकसेप्ट गरे कतियो रा मापी पनी मागे कतियो किना कि तो योड़ा अंजानमा भाय को गल्ती थियो तर जुन कंटेश्टें ने धरे पहिशा दीरयो ऊशेले सो जीतनो इज नाट फेर बन्ने कुरा मा नेफब को स्रिपेज को गेपनी रेस्पाँस थेयो अनि ओरको दीर आर्टीट दो डेले आफनो पेमेंट पायनान बन्ने कुरा मा पनी नेफब को स्रिपेज वास mute अनि औरको तीर औरको सोको रिसेंटली मात्र सीजन वन सीद्धी एको छा जसले पनी एकदमे धेरे कंट्रूवर्ची को सामाना गर्णू परेको थियो इन फैक्ट नेफब को स्रीपेज बंदा एकदमे धेरे कंट्रूवर्ची को सामाना गर्णू परेको थियो शो रायकोच रैप स्टार रैप स्टार नेपाल को सेकेंड रैप रियालिटी सो विज वस टेडिकास्टेट अन नाशनल टेलिविजन सो को जोजेज को रूप माँ हमले डीजे एजे मिस्टर डी और अगेन गिरिश खतियो राला देखे का थियों यो सो पनी के यहाद समा पपुलर थियो पर अनफोचनेटली नेफब को स्री पेजस्तो पपुलरिटी यो सो ले गेन गरना सके ना प्रो यो सोला हेट गरने माँचे और एकदमे धेरे छन फर्स्ट मात सो मा प्री रेकॉर्डेट संग मा लिपसिंग गरियो बन्ने कुरा चलियो एस मा रैपस्टार को तरो बाट के यह पनी रिपलाई आया न तरजे ओस तेसरी ओडियन्स ले चाएं बेटर क्वालिटी आडियो पाई राखे का थिये रो सोसल मीडिया मा योकुरालाई क्रिटिसाइज पनी करी रहा का थिये की रियालिटी सो मा रियालिटी बहायना आन पसी रैपस्टार ले लिपसिंग गरना बन्द गर्यो तिस पसी रैपस्टार के कांटेस्टें बों संग एकदमे ठुलो का ति थिवायो तिती बला एकदमे हेट पाया को थे रैप स्टार ले बोंगले स्टेज माई बेर को बोटल फोडे का थिये एसको पसारी थुपरी रिजन थिये related to the management system of the show आर्टिस्ट अरुलाई राम्र संगा खाना रो बश्नक समय बेबस्ता भायना बने रा बने का थिये बोंगले तिती बेला और यो कुरा मा सोका जर्जिज मिस्टर डी आण डीजे एजे पनी अगरी थिये उने अटले पनी रैप स्टार को management system मा अउला उठाय का थिये अने नेफब को श्रिपेज मा झस्ते वोट गणाला पोशा तीरन पर ने बने कुरा मा फेरी विबाद भयो तर अल्डेडी नहीं नेफब को स्रिपेज को बेला मा यो कुरा ले धरी चर्चा पायको कारयनले राप स्टार ले के बेंफिट भयो पेड वोटिंग को कुरा मा तिती ठुलो कोंट्रोबर्सी भाया न एन फेरे अंतिम मा आर्टिस्ट लाइप गरिये न भन्ने कुरा उठियो बरू नेफब को स्रीपेज मा जोज अरुको पेमेंट को रिगाडिंग केप नी कुरा उठेको थिये न पड़ रप श्टार मा सो को जोज लाइप समय पेमेंट न दियेको कुरा उठियो मिस्टर डील यवरा पोड्कास्ट मा यो कुरा खोले का थिये नेबाल गो रियालिटी सो मा रियालिटी सो रह चा वानि महली बुजी औरा? कुस्तो ओंद रजे ते त्यो रियाल नदो कोजाई कुस्ता कुरा आरू देरही कुरा आरू जस्तो बाईर त्यो उसको लागी देखावने मैसे लाए गें अनु प्रोस्टेट बाई बाई अ रहा जो गवर्धीन अब देखी वने त्यों सोच पाई इसे है गें बसчики किन नosas खया भी किने उनल हो क्रोंआ करमा ना। युः त Regel राइन दीयाल्टीशा में एप उनल को सब्सक्राइअ हो really आप आप यू नेीट कोना प्राइज हुआ अंदू प्रैज्राइघ में आप नो बेगी हो पाई कमा नब येुए ये उद्वारान pillow. अबो कस्तों ओंदाले जब जोज ठामा बहिए शोओ बनने ओंदाले छेगे एदी अरूले प्राइस पायान मने पनी पनी आ जोज ले अधिक अहीना ना आमी तरकाम दारो बस आमीला एर ना एदेखो आमी एर नी तो पर पतिबाद देखाऊनी पहिशा कमाऊनी पहिशा गु जानेशन, बिगर सेट, बिगर बजेट, हायर क्वालिटी अन बिगर प्राइज़ एवडा रियालिटी सो चलाऊना लाए थुपरी खुरा आरू ध्यान नुपर्छा न थुपरी कुरा आरू जुटाऊनु पर्छा, लिगल पेपर, टेलिविजन कंट्राक्ट, स्पोन्सर वोटिंग, और मेबे अरुपणी के उनसक्षान, फोस्ट मा मर्चेंडाइज को कुडा गरनु पर्दा, आ डोंट थिंक क्यो रैपस्टार और नेफब को स्टिपेज जस्ता रियालिटी सोजले, आफनो मर्च सेल गरेगा थिये, मेबे यो मीडियाम तेत्ति एटेंशन ग् का मैरे एकाउन छन, शोको एपिसोड अरु औरु अनि साला साला किलीप अरु शोचल मीडियामा पब्लिस करेरा, राम्र रेविनियु जेनरेट गरना सकीन च, तर युए रेविनियु तेती धिरे राम्र हो देनकी, एज होल सोलाईने चलावना सकी योश, तर जेवस, सोच अरुचल मीडिया इन गौंटेक्स्ट अफ नेपाल, रेविनियु जेनरेट गरना युटा राम्र मीडियम हो, अनि अरको रायकोश लाइब इवेंट्स अन टूर्स, इस्तो शोवरु बाटो पॉपॉपॉलारिटी गेन गरेका के आर्टिस्ट अरुको डिमांड अनुसार उनियोरला कॉंसर्स अन टूर्स प्रुबाइड गरेरा, तेस बड़ा आयको 14 परसेंट आफले राखनू पनी, यहोडा राम्र सोर्स अफ इनकम हो, फो धर रियालिटी सोज, तर हमले कुरा गरेरायका सोज ले एस्तो गरेको, हमले रेरली देहेका छो, शो प्रबाबली यह बटा पनी, यो सोज अरले कम अन गारो ने छो, अनि नेक्स्ट रायको छा, स्पोंसर्शिप अन एडबर्टिजमेंट, इस माइड बी दा मोस्ट एफेक्टिफ इनकम जेनरेटिंग मीडियम फो धिस सोज, ठुलो ठुलो ब्रैंड अरूले, एकदमे राम्रामांट को मनी प अच्छोटा मात्रनोगार एकदमे धेरे हुँँँचन, इस बाड़चा एकदमे राम्रामांट को मनी अन गरीरेकाउंचन एसता रियालिटी सोज ले, अनि अरकुरायको छा टेलिविजन, आफनो सोलाई टेलिविजन मा चलाए बापत, त्यो पाटिकुलर चैनल ले राम् अनि नेक्स्ट रायको छा ओडियन्स वोटिंग, अडियन्स वोटिंग, ग्लोबल ली एर नियो बने, के सोज मा पेड उंचन बने, के सोज मा फ्री उंचन, एम्टीवी हसल के कुरा गर नियो बने, त्यहां आपनो फेबरेट कांटिस्टेन लाइब वोट गारना टोटली फ्री छा, पेड वोटिंग अलिकोती अन्फेर वोने बयोको कारनले गर्दा, देरे सोज ले वोटिंग फ्री गरना ने प्रिफर गर्चन, एक्चुली प्रिवेस्ली डिसकस गरेका, बिविन ने इंकम स्वोर्च अरू बाट राम्रो इंकम बहिराको छा बने, एसले फ्री यो बंदा पोईला आया का संगीं र्यालेटी सोज को वोटिंग पनी पेड ने थी है, तर फ्राक्ट काण्ड बी डिनाइड, पेड वोटिंग अन्फेर, इफ पेड वोटिंग मा एक जना बेक्तिले एक चोटी मात्र योडाला मात्र वोट गरना पाउच बने तेला हमले फ आस्ता जोई नेपाल नमस्ते टाटा बबाई